हेलो एब्रिवान वेल्कम बैक टू माई चानल आज हम आपको बहुती इजी मेथट से सल्वार की कटिंग करना सिखाएंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी सल्वार का मेजरमेंट है 38 इंच तो इसके लिए हम 34 इंच के पार्ट को कट करेंगे फोर फोल्ड करके हम 34 इंच के पार्ट को कट कर लेंगे उसके बाद हम डबल फोल्ड में फैब्रिक को बिछा लेंगे डबल फोल्ड करके हमने फैब्रिक को बिछा लिया है उसके बाद हम कली के लिए लेंगे 34 के हमने पार्ट कट किये थे और 33 की हम कली कट करेंगे दस इंच का आसन लेंगे और यहां से 33 इंच पे हम माग कर लेंगे इसके उपर से 10 इंच का आसन और लेंगे फिर हम दूसरी कली के लिए भी 33 का मेजर्मेंट ले लेंगे फिर हम इन दोनों को मिला देंगे इन दोनों निशानों को मिलाने के बाद दो कली हमारी यहां से निकल जाएंगी और दो कली हमारी उपर से निकल जाएंगी टोटल हो गई चार कली अब हम इसको कट कर लेंगे ये देखिए दो कली यहां से हो गई और दो कली वहां से हो गई टोटल हो गई हमारी चार कली सीधा निशान करने के बाद अब हम इसको कट करेंगे तो जब तक हम कटिंग कर रहे हैं तब तक आप मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए और बैल आइकन को प्रेस कर दीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए यह देखें दो कली यहां से आ गई और यह दो कली हमाएं यहां से मिल गई हो गई हमारी चार कली उसके बाद अब हम दोनों को एक के उपर एक रखके और हल्की सी हाफ इंच की गोलाई दे देंगे आसन की गोलाई दे देंगे यह देखें बस आदे इंच की गोलाई हाँ जी यहां से हम कट कर देंगे इसको आधे इंच की गोलाई देकर यह देखें और फिर हम इसको अलग कर लेंगे यह देखें अब हमारे पास पूरी चार कली हमें मिल गई हैं अब हम बैल्ट कट करेंगे हम 9 इंच की बैल्ट निकालेंगे और 2 इंच का नेफा पलटेंगे तो टोटल हमारी 6 इंच की बैल्ट हमें तयार मिल जाएगी 9 इंच की बैल्ट कट कर दी हमने यह देखिए लेंथ में 9 इंच लेंगे और 2 इंच का नेफा यह हो गए हमारी बैल्ट तो आपको मेरी कटिंग कैसी